नमस्कार, ईटीवी भारत में आपका स्वागत है। पांचवें चरण का मतदान शुरू हो चुका है और हम इस समय मौजूद हैं इन Ayodhya विधानसभा सीट के जो है कटरा पोलिंग बूथ पर, जहां पर देखिए ये साधु संत जो है मताधिकार का प्रयोग करके वापस आ चुके हैं। हमारे साथ हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास जी हैं, जिन्होंने अभी अभी अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के लिए राजनीति करते आ रहे हैं, संघ और विहिप से जुड़े हुए हैं। राजू दास जी, अभी 2 दिनों पहले आपने एक चुनौती दी थी सपा सुप्रीमो Akhilesh yadav को कि Ayodhya में आकर हनुमानगढ़ी का दर्शन करे तो जानूं, उन्होंने दर्शन कर लिया। क्या लगता है आपको कि अब हिंदुत्व की भावना मन में जग गई है?
नहीं, वो वही कालनेम लोग हैं जो निहत्थे राम भक्तों के ऊपर गोली चलवाते थे। अगर उनके अंदर इतना ही सनातन धर्म संस्कृति से प्रेम था, इतना ही हिंदू और हिंदुत्व से प्रेम था, तो सूबे के 5 साल वो मुख्यमंत्री रहे, उनके अब्बा जान भी 5 साल मुख्यमंत्री रहे और 10 साल मुख्यमंत्री रहे, तो इसके पहले वो क्यों नहीं आए? आना चाहिए था ना। किसी ने रोका था क्या? आखिर योगी जी लगातार 45 बार आए, हर बार आए, चाहे उनको रात में रुकना पड़े, रुकने के बाद वो दर्शन किए। तो एक ये भी मुख्यमंत्री हैं, रुक कर दर्शन करना पड़ता है। इसके नाते मैंने चुनौती दिया, चुनौती उन्होंने स्वीकार किया, लेकिन उसके साथ मैंने ये भी कहा था अगर दम हो तो राम जन्मभूमि भी दर्शन करके दिखाओ। लेकिन हनुमान जी ने कहा कि नहीं बेटा, तुम राम जी के पास नहीं जा सकते हो, क्योंकि तुमने निहत्थे राम भक्तों के ऊपर गोली चलाई थी। तो ऐसे कालनियमों से सावधान रहने की ज़रूरत है। ये वोट की, ये जो मैंने आज वोट डाला है, ये उसकी ताकत है। सड़ी हुई जातिवादी मानसिकता से हिंदू जनमानस हटकर सबके साथ, सबके विकास के साथ वोट किया, जिसका परिणाम स्वरूप है कि एक बाबा मुख्यमंत्री बना, जिसका परिणाम स्वरूप है सब में चेंजिंग आ गई। जो कभी Ayodhya नहीं आता था, जो राम की बात नहीं करता था, जो वंदे मातरम नहीं करता था, आज मंच से जय श्री राम कर रहा है, वंदे मातरम कर रहा है। आज मजबूरी में उसको हनुमानगढ़ी मत्था टेकना पड़ रहा है। तो आप लोग घर से निकलें, मतदान केंद्र तक आएँ और वोट जरूर करें। आपकी एक वोट लोगों को बदल सकता है। देख लीजिए, अखिलेश उद्दीन जी को हनुमानगढ़ी दर्शन करना पड़ गया।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने यहाँ पर रोड शो किया था, उसके अगले दिन Akhilesh yadav ने भी रोड शो किया। बीजेपी का रोड शो था, जय श्री राम के नारे लगे, लेकिन Akhilesh yadav ने भगवान राम की नगरी में आकर राम को प्रणाम तो जरूर किया, लेकिन मंच से जय श्री राम का नारा नहीं लगाया। तो ऐसी स्थिति में क्या लगता है आपको, भले वो कह रहे हों कि वो जो है भगवान राम में आस्था रखते हो, लेकिन खुले मन से क्यों परहेज राम से?
अगर आस्था होता तो निहत्थे राम भक्तों के ऊपर गोली नहीं चलाते। जहां उन्होंने कार्यक्रम को समाप्त किया, जिस गली से गुजरे उस गली में निहत्थे राम भक्तों की वो सीने छलनी किया गया है, उस रास्ते से खून से रंग गया है, उस रास्ते पर अखिलेश जी आए। और मैंने क्या कहा, पूर्व में ही कहा कि डर बस आए थे, आस्था बस नहीं आए थे। तो स्वाभाविक है, जो डर बस आएगा तो जय श्री राम कहाँ बोलेगा, वंदे मातरम कहाँ बोलेगा, भारत माता की जय कहाँ बोलेगा। उनको तो डर था एक कौम एक संप्रदाय का आदमी नाराज ना हो जाए। लेकिन बहुसंख्यक समाज की यूनिटी ऐसे बनी ना रहे, इसको तोड़ने का पी प्लान है। ये वोटरों के आतंकवादी हैं जो वोटरों को भरवाने का काम करते हैं और कुछ नहीं।
टिकट की रेस में भी थे और आपने कैंपेन भी खूब किया बीजेपी के लिए। Ayodhya सीट की बात करें तो व्यापारियों में कुछ नाराजगी आपको देखने को मिली, क्योंकि इस बात की चर्चा है कि Ayodhya में जो विकास योजनाएं हैं उसको लेकर नाराजगी हो रही है।
सारे व्यापारी ठीक हो गए। थोड़ा सा इन सपाइयों ने मन भ्रमित करके रखा था, जिसके नाते वो लोग इधर उधर जा रहे थे, लेकिन हम लोगों ने कैंपेन किया, बातचीत किया और माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलवाया। मुख्यमंत्री जी ने आश्वस्त किया, आश्वासन दिया कि तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी। इसके नाते वो सारे लोग भाजपा के साथ हैं, आप देख सकते हैं।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। हमारे साथ महंत राजू दास थे, जिन्होंने अभी कटरा पोलिंग बूथ पर अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। Ayodhya सदर विधानसभा सीट से वेद प्रकाश गुप्ता भारतीय जनता पार्टी और तेज नारायण पांडे पवन समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी हैं। 2017 के चुनाव में लगभग 50,000 से अधिक दुगने वोटों के मतों से वेद प्रकाश गुप्ता ने जीत दर्ज की थी। हालांकि इस बार राजनीतिक विश्लेषणकर्ता ये बता रहे हैं कि लड़ाई जो है बेहद चुनौतीपूर्ण है, लेकिन अभी भी जो माहौल है वो जनता विकास को, बेरोजगारी के मुद्दे को देखते हुए वोट कर रही है। हालांकि Ayodhya में राम मंदिर का निर्माण बीजेपी के लिए संजीवनी साबित हो रहा है। Ayodhya से अनूप कुमार, ETV Bharat.